आते जहां पर कॉंग्रेस की बैचक में हंगामा कॉंग्रेस प्रदेश सचिव कुमुद गंगवार के सामने हुई मारपीट प्रवक्ता हिलाल नकवी ने बुलाई थी बैठक जिलादेक्ष रागवेंद्र सिंग और जफर अली नकवी गुट में हुई मारपीट तो आपकी टीवी स्क्रीन्स पर हम वो फुतिस दिखा रहे हैं जिसमें जिलादेक्ष रागवेंद्र सिंग और जफर अली नकवीन के गुट में जो मारपीट हुई पुर्खीरी से हम आपको वो फुतिस दिखा रहे हैं जिसमें कॉंग्रेस की बैठक बुलाए गई थी और दो गुटों के बीच हंगामा हो गया तो हम आपके टीवी स्क्रीन पर वोई फुतिस दिखा रहे हैं लखीम पुर्खीरी से जिसमें कॉंग्रेस की बैठक में जमकर हंगामा हो गया गुटों के बीच कॉंग्रेस प्रदेश सचिव कुमुद गंगवार ने के सामने ये मारपीट हो गई प्रवक्ता जो इसके प्रवक्ता है हिलाल नकवी ने ये बैठक बुलाई थी जिस दौरान ये मारपीट और ये हंगामा शुरू हो गया जिलार ध्यक्षर रागवेंडर सिंग और जफर अली नकवी दोनों गुटों में मारपीट हो गई आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये हंगामा तूल ले लिया ये कॉंग्रेस की बैठक बुलाई गई थी जिस दौरान ये हंगामा हो गया लखीम पुर्खीरी से हम आपको ये खबर दिखा रहे हैं ये जो बैठक बुलाई गई थी और आश्ट्री प्रवक्ता हिलाल नकवी ने बुलाया था आमेर रजा हमारे साथ जुड़े हुए हैं जी आमेर रजा क्या कुछ जानकारी मिल पारी के विवाद किस वज़े से हुआ हिलाल नकवी ने बैठक बुलाई थी ये सब कैसे हो गया यह अज बैठक बुलाई गई थी उसमें जी जीफर अली नकवी नकवी ने पर पूर सांसर पे उनके जारा बनाए गए थे लेकिन जीफर में बदाए गए और यहां पर जीफर को बदलने की बातों जो खेमा तो जीफर प्रवग्दा हिलाल नक्वी ने यह बैठक बुल्ट के साथ में था वो उनके खिलाप खड़ा हो गया और यहां पर स्वैफ मत्वी के सामने जो बुट आपस में बिढ़े बिढ़ गये और इतना बिढ़ गये कि दोनों लोग आपस में मार्टीट कर ले तो कहीं न कहीं का हम आपको खबर दिखा रहे हैं लकीम पुर्खीरी से जहां पर प्रवग्दा हिलाल नक्वी ने यह बैठक बुलाई थे और जिसमें दो गुटों में हंगामा हो गया कॉंग्रेस की बैठक रखी गई थी जिस दोरान यह हंगामा हुआ लकीम पुर्खीरी से आपको यह हुआ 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 है